दोस्तों, मैं मेरी YouTube channel Alpesh gardening में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज दोस्तों इस गार्डन में grass ke andar दीमक लग चुकी है। आप देख सकते हो, ध्यान से देखोगे तो आपको आसानी से पता चल जाएगा कि दीमक लगती है तो grass ke andar कैसी problem होती है। तो दोस्तों वीडियो पूरा देखना ताकि आपके गार्डन में ऐसी problem हो तो आप खुद प्रॉब्लम का सोल्यूशन ढूंढ पाओ और treatment कर सको। दोस्तों आप इस grass को देख सकते हो, मिट्टी दिख रही है और दोस्तों दीमक जो है वो grass को खा जाती है और दोस्तों इस तरीके से घास कम हो जाती है और मिट्टी मिट्टी ऊपर से दिखती रहती है दोस्तों। और आप जितनी भी अच्छी खाद डालो और जितना भी अच्छा पानी पिलाओ, grass ग्रीन होगी ही नहीं, यानी कि हरी होगी ही नहीं दोस्तों। और ऐसी प्रॉब्लम दोस्तों ज़्यादातर गर्मियों में होती है। अब दोस्तों मैं इस grass ke andar दवाई स्प्रे करने वाला हूं, लेकिन दोस्तों मेरा तरीका थोड़ा अलग है और आप ये वीडियो पूरा देखोगे तो मैं कहना क्या चाहता हूं आप तुरंत समझ जाओगे। दोस्तों पहले मैं ये करूंगा कि grass ke andar अच्छे से पानी डाल दूंगा। दोस्तों अच्छे से पानी डाले, grass की जो मिट्टी है वो पूरी तरीके से गीली हो जानी चाहिए, क्योंकि दोस्तों दीमक जो है वो मिट्टी के अंदर रहती है, इसलिए दीमक तक दवा पहुंचाने के लिए मिट्टी गीली होना बहुत जरूरी है। दोस्तों ये जो मैं दवा बना रहा हूँ दोस्तों ये क्लोरोपाइरीफॉस है, तीन एम एल ली है मैंने एक लीटर के अंदर, लेकिन दोस्तों आप चाहो तो चार से पाँच एम एल भी ले सकते हो। दोस्तों इस बोतल के ऊपर जीवित को हानि ऐसा लिखा हुआ है। और दोस्तों इस बोतल के अंदर 50% क्लोरोपाइरीफॉस यानी कि दीमक की दवाई है। दोस्तों आप चाहो तो गूगल पे क्लोरोपाइरीफॉस या तो फिर दीमक की दवाई क्लोरोपाइरीफॉस सर्च कर सकते हो, आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी और आप वहां से दवाई ऑनलाइन खरीद भी सकते हो। दोस्तों एक लीटर पंप में तीन एम एल दवाई और उसके बाद पूरा पंप पानी से भरने के बाद अच्छे से हिलाकर इस तरह से बहुत ही अच्छे से घास के अंदर दवाई स्प्रे कर दे। दोस्तों घास की मिट्टी पहले से ही गीली है, हमने पानी डाल दिया है इसलिए। और दोस्तों हम दवाई ऊपर से स्प्रे करेंगे तो दोस्तों गीली मिट्टी के कारण दवाई जो है वो अच्छे से मिट्टी के नीचे चली जाएगी, यानी कि जमीन के अंदर चली जाएगी और दीमक को मार देगी। दोस्तों grass ke andar दवाई डालने के बाद दोस्तों दो दिन गार्डन के अंदर पानी ना डाले। उसके बाद आप जिस तरीके से अपने grass ke andar रेगुलरली पानी डालते हो, जैसे कि हफ्ते में दो बार या तीन बार पानी डालते रहे। दोस्तों आप देख सकते हो इस grass को डेढ़ महीना हो चुका है और दोस्तों डेढ़ महीने के बाद दोस्तों इस तरीके से पूरी grass ग्रीन हो चुकी है और बहुत ही अच्छी लग रही है दोस्तों। और दोस्तों ये grass मैक्सिकन grass है, कई लोग नायलॉन grass या तो फिर गालीचा grass भी कहते हैं इन्हें। तो दोस्तों आपके गार्डन के grass ke andar ऐसी प्रॉब्लम हो जाए तो दोस्तों इसी तरीके से treatment करें। तो ये था दोस्तों grass के बारे में मेरा खुद का अनुभव। वीडियो अच्छी लगी तो शेयर जरूर करना।